ऐसे लोग जिनको फालिस मार चुका है, एक बार स्ट्रोक का अटैक आ चुका है, अब उनको आगे क्या खाना खाना चाहिए उसी के बारे में वीडियो है। आप ऐसे लोग जिनको फालिस मार चुका है वो सबसे पहले ऐसी कोई भी चीज़ ना खाएं जिसमें ज़्यादा तेल डला हो, राइट। तो ऑयली चीज़ को अवॉइड करना है। ऐसी कोई सब्जी ना खाएं जिसमें ज़्यादा तेल हो। जो नॉन वेज होता है जिसमें ज़्यादा तेल डलता है, नॉन वेज में खुद के अंदर कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा होता है, तो ऐसी चीज़ों को भी अवॉइड करें। जो डीप फ्राई चीज़ें होती हैं उनको भी अवॉइड करें। मार्केट में बहुत सारे तरह के खाने के सामान मिलते हैं, जैसे समोसा, कचौरी वगैरह, ये सारे डीप फ्राई होते हैं, तो डीप फ्राई अवॉइड करना है। इसके अलावा जो ग्रेवी वाली सब्जियां होती हैं इनको भी अवॉइड करना है। अवॉइड करने का क्या रीज़न है कि ऐसे लोग जिनको फालिस मार चुका रहता है उसमें ज़्यादा संभावना ये है कि आपकी जो आर्टरी है, जो धमनी है, उसमें उसके ल्यूमन में कोलेस्ट्रॉल जमा हो गया है, फैट जमा हो गया, जिसको हम लोग अथेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं। वो चूंकि फैट के कारण जमा हुआ है तो उस फैट को ही हमें अब शरीर में ज़्यादा नहीं देना है, इसलिए ये चीज़ें हमें अवॉइड करनी है। इसके अलावा अपना ट्राइग्लिसराइड और जो कोलेस्ट्रॉल है उसको कम करने की कोशिश करना है। तो ट्राइग्लिसराइड जो वनस्पति ऑयल होते हैं, जो वेज ओरिजिन वाले फूड से जो ऑयल मिलता है उसमें ट्राइग्लिसराइड बढ़ता है, और कोलेस्ट्रॉल या तो दूध की बनी चीज़ें या तो नॉन वेज में होता है। तो आप दूध की बनी चीज़ों में अगर दूध खाना चाह रहे हैं तो ऊपर का पहले उबाल के दो तीन बार उसका जो ऊपर की क्रीम है उसको निकाल दें, फिर खाएं और छाछ खाएं। दो चीज़ें आप खा सकते हैं। जो फुल फैट मिल्क होता है और फुल फैट जो कर्ड है, दही, इससे बचना है। जो फालिस के पेशेंट हैं उनको ये दोनों चीज़ें भी अवॉइड करनी है। इसके अलावा शक्कर, शक्कर में क्या होता है, जो रिफाइंड शुगर होती है, जैसे हम मिठाइयों में लेते हैं या कोल्ड ड्रिंक में आती है, स्पोर्ट ड्रिंक में आती है, दूसरे शुगरी ड्रिंक्स में आती है और तमाम तरह की चीज़ों में आजकल शक्कर डाल देते हैं। उससे होता है क्या है कि शरीर में मोटापा बढ़ता है। अगर आप शक्कर ज़्यादा खाते हो, काम नहीं करते हो, तो शरीर में उससे अल्टीमेटली वो शक्कर फैट के फॉर्म में कन्वर्ट होती है और हमारे लीवर में और स्किन के नीचे जमा होने लगती है। तो ज़्यादा मीठी चीज़ें भी अवॉइड करना है, उससे भी जो स्ट्रोक के पेशेंट रहते हैं उनको नुकसान होता है। और इसके अलावा एक अल्कोहल जो शराब है वो भी बहुत ही खतरनाक है ऐसे पेशेंट जिनको स्ट्रोक हो चुका है, तो अल्कोहल को अवॉइड करें। इसके साथ में स्मोकिंग है वो उसको भी अवॉइड करें, क्योंकि स्मोकिंग से भी जो आर्टरी होती है, जो धमनी है, जो सिकुड़ गई है, जिसका रास्ता ब्लॉक हो गया, जिसके कारण ये स्ट्रोक हुआ है, वो बढ़ता है। तो स्मोकिंग भी अवॉइड करना है। जो नशीली दवाइयाँ हैं, कोकेन वगैरह, उससे भी ये स्ट्रोक की संभावना बढ़ती है। तो ये सारे फूड हैं, इस तरह के खाने हैं जिनको आपको अवॉइड करना है। और इसके अलावा एक और चीज़ इंपॉर्टेंट अवॉइड करना है, नमक। नमक जिसमें ज़्यादा डला हो ऐसी चीज़ें भी अवॉइड करना है, क्योंकि नमक से ब्लड प्रेशर बढ़ता है और ब्लड प्रेशर के पेशेंट में स्ट्रोक का होना एक बहुत ही कॉमन बात है। तो नमक अवॉइड करें। नमक किस चीज़ में होता है, ज़्यादातर नमकीन तरह के जो खाने होते हैं या जो चाइनीज़ फूड होता है, फास्ट फूड जैसे नॉन वेज वगैरह में नमक काफ़ी रहता है, चिप्स है, कुरकुरे है, तो जिसमें ज़्यादा नमक हो उस तरह की चीज़ों को अवॉइड करें। अब बात करते हैं कि ऐसी क्या चीज़ें हैं जिसे स्ट्रोक के पेशेंट खा सकते हैं। तो स्ट्रोक के पेशेंट ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां खाने की कोशिश करें, क्योंकि सब्जियों में एंटीऑक्सीडेंट होता है, मिनरल्स होता है, विटामिन होता है और कैलोरी नहीं होती, फैट है वो नहीं होता सब्जियों में। तो आपको उस सब्जियां खूब खाने की कोशिश करना है। सब्जियां कोई भी तरह की हो, सभी सब्जियां आप खा सकते हो, चाहे लौकी हो, पालक हो, टिंडा हो, बैगन हो, परवल हो, जो सीजन में सब्जी आती है, गोभी वगैरह, सारी की सारी सब्जियां खाई जा सकती हैं। और दूसरी चीज़ जो खा सकते हैं वो फ्रूट्स है, फल है। फल में ध्यान ये रखना है कि सीजनल होना चाहिए और बहुत ज़्यादा नहीं खाना है कि मोटापा फिर बढ़ने लगता है। फल को एक लिमिट में खाना है, पर खाना ज़रूर है क्योंकि उसमें एंटीऑक्सीडेंट है, उसमें विटामिन्स हैं, राइट, उसमें मिनरल्स है और उसमें फाइबर होता है। तो जो भी फ्रूट्स आपके एरिया में और सीजन में मिलता हो, चाहे गुआवा की बात करो या मैंगो की बात करो या कोई और किसी भी रीजन में रहता है, जैसे कि संतरा मिलता है उसके एरिया में या कोई हिली एरिया में होगा तो उसको सेब मिलता होगा, वो सारे ले सकते हैं। इसके अलावा जो अनाज है वो फाइबर सहित होना चाहिए, मतलब कि मैदा अवॉइड करना है और पॉलिश्ड राइस अवॉइड करना है। आपको फुल फाइबर वाला आटा खाना है, ओट मील ले सकते हैं, दलिया ले सकते हैं, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। और इसके अलावा जो दालें हैं वो ले सकते हैं, दालों में भी फाइबर काफ़ी होता है, तो आप किसी भी तरह की दाल है वो सारी दालें आप खा सकते हैं। अगर बात करें कि नॉन वेज में क्या खा सकते हैं, तो नॉन वेज में फ़िश लिया जा सकता है, उसके अंदर काफ़ी अच्छे टाइप वाला फैट होता है। और दूसरा कि उसको फ्राई ना करें, भून के खाएं। और जो चिकन मटन है इस तरह की चीज़ों को अवॉइड करें। अगर खाने का बहुत ही मन है या बहुत ही शौकीन हो तो भुना वाला हो वो ज़्यादा बेटर है, उसमें जो तेल है और मसाला वो ज़्यादा ना डले तो बेहतर है। और जो दूध के प्रोडक्ट हैं और दूध से बने हुए उसमें छाछ ठीक रहेगा। पनीर खा सकते हैं कभी-कभी क्योंकि उसमें प्रोटीन होता है। बाकी का जो फुल फैट दही है या फुल फैट दूध है उसको अवॉइड करें क्योंकि उससे आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, उससे वज़न बढ़ेगा और फिर ये जो स्ट्रोक की प्रॉब्लम है वो फ्यूचर में बढ़ सकती है। तो ये तो हो गई कि खाने में कुछ चीज़ें खानी है, कुछ चीज़ें अवॉइड करनी है। और इसके साथ में इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आपकी जो दवाई चल रही है, एक खून पतला करने की दवाई चलती है, राइट, जो एंटी प्लेटलेट मेडिसिन है जैसे कि एस्प्रिन वगैरह है, वो एक दवाई चलती है अमूमन जिससे कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड कम होता है, टोरवास्टेटिन, फिर ब्लड प्रेशर की दवाई है, आपकी डायबिटीज़ की दवाई है। ये चार पांच तरह की दवाइयाँ ऐसे व्यक्ति जिनको स्ट्रोक एक बार हो चुका है, फालिस का अटैक आ चुका है, उनमें चलती है। तो वो पूरी दवाई काफ़ी दिन तक या लाइफ लॉन्ग खानी रहती है। अपने से नहीं बंद कर देना है कि हमने तो ये स्ट्रोक के पेशेंट वाला खाना खाना चालू कर दिया है तो अब हम अपने से दवा बंद कर दें। तो खाने का एक अपना रोल है, राइट। खाने का रोल ये है कि आपके शरीर में न्यूट्रिशन अच्छे से मिले और जो ट्राइग्लिसराइड है, जो फैट है, जो कोलेस्ट्रॉल है वो कम हो, आपके खाने में ज़्यादा नमक नहीं हो, आपका ज़्यादा वज़न नहीं बढ़े, स्मोकिंग है, अल्कोहल इसको अवॉइड करना है। ये कुछ खाने में बदलाव है स्ट्रोक के पेशेंट्स के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि जिनको भी स्ट्रोक अभी हुआ रहा होगा वो इस तरह के खाने अपनाएंगे तो आगे आने की संभावना काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। Thank you so much.